जाल करता है तो आपको वोट भारत बाजबागो जाना चाहिए उप्रधान सिमती अचरच कमर जी उप्रधान हरिनायन मेना जी आमेर बिधासवा छेत्र के सभी भारती जनता पार्टी के मंडल के अध्यक्स गण पार्टी के पतादी कारिकण पंच सरपंच गण सभी सम्मानित कारिकरता और आमेर के सभी राष्ट भक्त स्वाभीमानी जनत जनर्दन भाईयों बेहनों आज मद्यप्रदीस और मेज़रब में मद्दान हो रहा है इससे पहले 20 नौवंबर को 36 गड़ का पिधान सभा का चनौश संपन हुआ है मित्रों आज मद्यप्रदीस और मेज़रब में जनता का जोड़दार रुज़ान मद्दान में भारती जनता पार्टी के पक्स में देखने को मिलना है 12 और 20 नौवंबर को 36 गड़ विधान सभा का चनौश संपन हो चुका है लेकिन हर चुनाव विष्ले सक कहता है कि 36 गड़ और मद्यप्रदीस में चौथी बार भारती जनता पार्टी लगातार सरकार बनाईगी मेज़रब कांग्रेस की सरकार है लेकिन जब 11 दिसंबर को पैणा माएंगे तो मेज़रब में भी भारती जनता पार्टी की ही सरकार बनेगी जब 36 गड़ में और मद्यप्रदीस में चौथी बार मेज़रब में भी भारती जनता पार्टी की सरकार पहली बार बनने जा रही है तो मैं राजस्थान की इस स्वाभिमानी जनता से अपील करूँगा कि राजस्थान के सम्मान को आगे बढ़ाने वाली राजस्थान को विकास की प्रक्रिया के साथ जोड़ने वाली सीमती वसुंद्रा राजे जी के नित्रत्व में भारती जनता पार्टी की सरकार लगातार दूसरी बार भी राजस्तान में बननी चाहिए यह अपील आप सबसे करने के लिए में आपकी बीचाया हो मित्रो पुरे देश के अंदर राजस्तान बिधानसवा चुनाओं पर निगाएं लगी है जनता की और यह निगाएं इसलिए भी हैं लोग जानना चाहते हैं कि आखिर यह चुनाओं किन मुद्दों पर हो रहा है आखिर इस चुनाओं का उतेश से क्या है आप सब जानते हैं कि राजस्तान हो या देश, कॉंग्रेस ने सरवादिक समय तक इस देश के अंदर सासन किया, लगबग बच्पन वर्सों तक देश में कॉंग्रेस का सासन था, और राजस्तान में अधिक सरवादिक दिनों तक कॉंग्रेस पार्टी ने सासन किया, लेकिन इस देश के चार मेत्वपूर्ण हिंदी पावले प्रदेश बिहार, मत्य प्रदेश, राजस्तान, उत्तर प्रदेश जिन से आज तीन नए राज्य और बने है बिहार से जार खंड, मत्य प्रदेश से छतीस गड़, उत्तर प्रदेश से उत्रा खंड ये साथ जो हिंदी बावले राज्य हैं कॉंग्रेस की सरकार के समय कॉंग्रेस के कुसासन के कारण ये राज्य बिमारू राज्य हो गए थे यहाँ ना सडक थी ना बिजली थी ना पानी थी ना स्कूली सिक्सा की बिवस्ता थी न याप पर स्वास्त की उत्तम बिवस्ता थी न किसानों का उपज का दाम किसानों को मिल पाता था न नो जबानों के लिए रोजगार की बिवस्ता थी कॉंग्रेस ने दंगे दिये कॉंग्रेस ने देश को आतंग बाद दिया कॉंग्रेस ने देश को नकसल बाद दिया और कॉंग्रेस ने इस देश में भरस्ताचार को जन्म दिया कॉंग्रेस अराजकता की जन्नी है और अगर मैं कह सकूँ तो कॉंग्रेस की नाजायज उपज के रुप में या तंगबाद नकसलबाद और यह भस्ताचार है तो जो हमारे विकास में बादक हो जो सुसासन में बादक हो जो रास्टबाद के मार्ग में बादक हो उस कॉंग्रेस को वोड देने की बात तो दूर दूर से भी एगर आप हाथ से छूने का कुछ सित प्रियास करेंगे तो अपने आप में महा पाप का कारण बनने जा रहा है और इसलिए इस पाप से हम मुक्त रह सकें इस दृष्टि से आप सबसे पील करने के लिए आपके बीच आया हूं आपसे कहने के लिए मुझे बहुत अच्छा लगा जब आपके लोग प्रियसांसत करनल राज्यवर्दन सिंग्जी ने इस पूरे जैपूर में उन्होंने एक विवस्ता बनाई कि आर्मी के देश के पैरा मिलिटरी में या पुलिस में जवानों की भरती के लिए स्पेशल ट्रेनिंग की विवस्ता उन्होंने यहाँ पर नौजवानों के लिए जब प्रारम कराई तो मुझे आर्म को पहली प्राथमिक्ता देता था जिससे वो देश की सेवा कर सके कॉंग्रेस के कुषासन के कारण नौजवानों का मोबंगवा था और मैं विनंदन करूँगा करना रज्यवर्दन सिंग जी का किनोंने नव सुमानों को एक बार प्रेरित पुना किया है कि देश की सेना में जा सकें अर्ध सेनिक बलों में जा सकें पुलिस में जा करके और अपनी सेवा दे सकें या कार ये कोई राष्ट भक्त ही कर सकता है कॉंग्रेस नहीं कर सकती कॉंग्रेस से इसके उमीद की भी ने जा सकती है इस देश के अंदर कॉंग्रेस ने 55 वर्सों तक सासन क्या मैं पूछना चाहता हूं राहूल गांदी से कि सासन कॉंग्रेस का था राहूल गांदी के पूरवजों का था राहूल गांदी की विरास्ट का था और मैं राहूल गांदी से ये प्रस्न कहना चाहता हूँ कि अगर सासन था तो किसानों ने सरवादिक आत्मत्या की थी कॉंग्रेस की सरकारें क्या कर रही थी गरीबों को रसोई कैस का कनेक्शन नहीं मिलता था गरीबों को आवास नहीं मिलता था गरीबों के घर में सोचाले नहीं बनते थे विद्दुत के निसुलक कनेक्शन नहीं मिलते थे इस्कूली सिख्सा की उचित विवस्ता नहीं कर पाई थी कॉंग्रेस और कॉंग्रेस के द्वारा जानती ही नहीं है कॉंग्रेस को न देश के सम्मान का न देश के स्वाविमान का कभी कोई फिक्र नहीं रहा और यही कारण रहा कॉंग्रेश विभाजन की रासनीती करती रही मित्रों मैं जब बार बार इस बात को देखता हूँ अंतर लोग कहते हैं क्या आया है और मैं यही बोलता हूँ यही अंतर आया है कि भारती जन्ता पार्टी की सरकार है आप देख रहे होंगे कोई दिन ऐसा नहीं दिस दिन 4-6-10 में आतंगबादी कस्मीर के अंदर मार न किराए जा रहे हो यह है भारती जन्ता पार्टी का सासन और कॉंग्रेश इन आतंगबादियों को बिर्यानी खिलाने का काम करती थी इनके साथ नातेदारी और रिस्तेदारी जोडने का कारे करती थी उनको आतंगबादियों में भी बोर्ट मेंग दिखाई देता था आतंगबादियों के लिए यह लोग सम्मान समारों आयुजित करते थे लेकिन हमने आतंग बादियों के लिए सम्मान समारों नहीं हमने का आतंग बाद की जगत क्योल मौत होनी चाहिए और इनको मौत बांठने का कार्या अगर कोई कर सकता है तो देश द्रोही तत्तों को किवल भारतिय जंता पार्टी कर सकती है और इसलिए आत्में आपसे कहने के लिए आया हूँ मित्रों जब हम लोग किसी गरीब को आवास देते हैं किसी गरीब को भारतिय जंता पार्टी सोचा ले देती है किसी गरीब महीला को रुसोई कैस का कनेक्सन देती है और जब भारती जंता पार्टी किसी गरीब के गर में बितुत का निसुल को कनेक्शन देती है या कार्य हमारे ले राम राज्य की अस्थापना का कार्य है या कार्य हमारे ले राम राज्य की आदार सिला को सुदिर्ड करने का कार्य है क्योंकि राम राज्य में कोई भेद भाव किसी के साथ नहीं होता है हमने भेद नहीं किया जादी क्याधार पर, मत क्याधार पर, मजब क्याधार पर, छेत्र क्याधार पर, भासा क्याधार पर कोई भेद भाव देश के अंदर नहीं कियानक करने दिया हमने तो सब को असाथ और सब के विकास की बात कही लेकिन कॉंग्रेस के लोग क्या कहते थे याद करिये डॉक्टर मनमोन सिंग जी का डॉक्टर मनमोन सिंग जी ने एक बार प्रधान मंतरी रहते वे उन्होंने कह दिया था कि देश के संसादनों पर पहला अधिकार मुसल्मानों का है मित्रों अगर संसादनों पर मुसल्मानों का अधिकार है तो इस देश का हिंदू कहा जाएगा कॉंग्रेस के नेतों से तो पूछिए इस बात को आज मद्यप्रदेश में चुनाओ चलने हैं और चुना में कॉंग्रेस के वहां के अध्यक्स ने एक बयान दिया उन्होंने कहा कॉंग्रेस के नेता कहते हैं मद्धिपदेस में कि हमें अनुसुची चाती चंचाती का वोट नहीं चाहिए हमें तो क्योल मुसल्मानों का वोट चाहिए मुझे बड़ा ताजुब हो रहा था मैंने कॉंग्रेस के नेताओं से कहा कि भया तुम लोगों को अली मुबारख हो हमारे लिए बजरंग बली हमारे साथ में है और मैं फिर आपसे कहूंगा इस बात को लेकर के कि मित्रों यह जो कांग्रेस जातिवाद की राजनीती कर रही है यह जातिवाद की राजनीती इस देश के पूर्णी अच्छती करेगी और इसलिए मैं कहना चाता हूँ आज इस देश के पास भारती जन्ता पार्टी के पास देश और दुनिया का सबसे इससी और तेजसी नित्रुत्व स्वी नरेंद्र मोदी जी के रूप में है मोदी जी के नित्रुत्व में किसी को कोई संदे नहीं पुरा देश भी उन्हें सम्मान देता और पुरी दुनिया उन्हें सम्मान देती है लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ कॉंग्रेस से कि कॉंग्रेस का नित्र तो कौन और राहूल गांदी पर तो कॉंग्रेस के नेता भी विस्वास नहीं करते आज तो कॉंग्रेस के नेता इस बात को कहते हैं मैं तो यहाँ पर 37 पूनिया से कहूंगा कि अगर कहीं से कोई बात हो तो कॉंज़ेस के प्रत्यासी को कहना कि वह अपने रास्टी एध्यक्स को बुला ले सतीस पूनिया की चीत पक्की हो जाएगी ये तरह है और इसलिए मैं कहूंगा कि आज तो कॉंज़ेस के नेता भी ओफ़ेस के नेता भी को कहते हैं कि राहूल गांदी के नेत्रुत्तों में कॉई चुना नहीं जीत सकती आज सोवे सोवे में जब जैपूर एरपोर्ट में था में एक अकबार पड़ रहा था अगबार में एक छात्र ने वह 17 बार इंजिनियरिंग की परिक्सा में फेल हुआ है तो कल कोट में गया था वो और कोट में जाकर को उसने गुहार की कि मुझे एक बार और और उसर दो तो कोट ने का कि भईया देश पर भी कुछ रहम करो 17 बार फेल हो चुके हो और मुझे लगता है कि राहूल गांदी को भी देश पर रहम करनी चाहिए अब तो राहूल गांदी के नित्रतों में कॉंग्रेस 17 राज्जों का चुनाव हार चुकी है और इसलिए मैं कहूंगा कि कॉंग्रेस राहूल गांदी के नित्रतों में कोई चुनाव जीतेगी नहीं और इसलिए भायो में नो मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ रास्टी अस्तर पर नित्रतों की बात हो या राजस्तान की अस्तर पर भारती जंता पार्टी के पास एक सुस्वी नित्रतों राजस्तान में हैं स्रीमती वो सुन्द्रा राजी जी के नित्रतों में जो कार्य भारती जनता पार्टी ने पांच वर्स में आपके राजस्तान में किया और वा कार्य जिस तेजी के साथ आगे वढ़ा वा यसुसी कार्य है भारती जनता पार्टी के पास नित्र तो कावाव नहीं लेकिन कांग्रेस से पूछना चाहता हूं कौन उनका मुख्यमंत त्रीपत का दाविदार है कौन है राजस्तान में डाक्टर सीबी जूसी हैं रामेसर डूडी हैं औसो गैलोत हैं सचिन पैलट हैं कोई तैई नहीं एक खींस्तान चलेगी और खींस्तान में विकास नहीं हो सकता कौंग्रेस के वल जीवन वर खींस्तान ही करती रही इसले मित्रों एक खींस्तान वाली कौंग्रेस नहीं हमें अपने बिकास के लिए सुदुर्ड न्यू को रखने वाली भारती जन्ता पार्टी की सरकार पुन राजस्तान में लानी है कॉंग्रेस यहां के जवानों की देश की सीमा की रक्सा करते वे सहादत का अपमान करती है यहां के जवानों का अपमान करती है कॉंग्रेस जब कॉंग्रेस के नेता अतंगबाद को महमामंडित करते हैं जब कॉंग्रेस के नेता नकसल बादियों को क्राम्तिकारी कहते हैं ये कॉंग्रेस कब तक इस देश के जवानों की सहदत का अपमान करेगी और इसलिए आज मैं आप सबसे पील करने के लिए आया हूँ कि मैं तरों साथ दिसंबर कीती थी राजस्थान के लिए त्यंतों में तुम्हें तुमुण है हमारे टो प्रत्यासी हां मन्च पर हैं सतीस पूनिया है हैं और सिरामलाज सर्मा हैं इन दोनों प्रत्यासी के लिए मैं आप सबसे पील करूँगा जब हम सब का बजरंग बली पर विश्वास है तो फिर मैं आप सबसे फिल करूंगा कि हम सब का संकल्प भी बजरंगी जैसा होना चाहिए मित्रो बजरंगी जैसा संकल्प यह ही है कि राम काज की नहें बिनो मोई कहाँ विस्राम यानि जब तक भग्मान राम का कारे नहीं होगा और वगवार राम का एक ही कार्या है इस देश के अंदर राष्ट वाद की अस्थापना करना विकास और सुसासन की नियूक और सुदिर्ड करना आज के दिन पर हम सब का यही कृतब बनता है कि भारती जनता पार्टी के चुनाचिन कमल के निसान पर इतनी भारी संख्या में आप लोग आए हैं आप सबसे अपील करूंगा नौजवानों से, वुजर्गों से, माताओं से, बहनों से, सबी से अगर आप में से हर एक कार्यकरता पांच-पांच मतों को भारती जनता पार्टी के चुनाचिन कमल के निसान पर साथ दिसंबर को मद्दान करने के लिए मद्दान के इंदर पर ले जाने की विवस्ता कर देगा भारती जनता पार्टी के प्रत्यासी सतीस पूनिया और रामलाज सर्मा के सामने जितने प्रतियासी होगें सब की जमानते होंगे जब्त और यही जमानत जब्त कराने के पील करते वे मैं आप सब के प्रति अपनी सुपकामनें देते वे, माणी को देता हूं, बीराम जै जै स्री राम अजी,ाजी,ाजी..